Dear student, we have to discuss about the overlapping circles. देखें, जैसे हमने एग मॉडल के अंदर बात की, हमने कहा एनवायरनमेंट, सोसाइटी, इकोनॉमी। अच्छा, अब अगर हम कुछ चीज़ों की बात करते हैं तो कुछ चीज़ें जो है ना वो ओवरलैप हुई हुई हैं, इंटरेक्शन है, और वो इंटरेक्शन किसके अंदर है? इकोनॉमिक का एनवायरमेंटल के साथ और एनवायरमेंटल का सोशल फैक्टर के साथ। अभी आप देखें, ये चंद मॉडल्स हैं जो मुख्तलिफ लोगों ने अपने लिहाज से पेश की हैं, हर एक अपने अंदाज है सोचने का। अभी आप देखें कि अगर हम इसी मॉडल को देखें तो इसके अंदर अगर हम इकोनॉमिक को देखें तो इकोनॉमिक सबसे ज़्यादा असरअंदाज किस पर होती है? गरीब आदमी पर। इन्वायरमेंटल को देखें तो सबसे ज़्यादा असरअंदाज किस पर होगा? गरीब आदमी का। उसकी मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा। एक शख्स किसी भी गाड़ी में, मर्सिडीज़ में या टोयोटा में या एक बंद गाड़ी के अंदर जो एयर कंडीशन है उसके अंदर बैठा हुआ है, पोल्यूशन रेट ज़्यादा है इस वक्त, वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग ज़्यादा हो रही है। अब ये देखें कि उसने इकोनॉमिकली जो वेल टू do बंदा है उसने उसको कैसे कंट्रोल कर लिया है। गाड़ी के शीशे बंद किए, पोल्यूशन कंट्रोल, अंदर उसने हीटर चला दिया तो बाहर का टेम्परेचर कंट्रोल, अंदर उसने कूलिंग कर ली, एयर कंडीशन चला लिया, बाहर का टेम्परेचर कंट्रोल। अब ये देखें कि जब हम इन्वायरमेंटल फैक्टर की बात करते हैं तो इन्वायरमेंटल फैक्टर ने एक आदमी जिस पे के पास गाड़ी है उसके दोनों फैक्टर को उसने कंट्रोल कर दिया। अब उसके दूसरी तरफ आ जाए, एक गरीब आदमी जिसके पास साइकिल है या वो पैदल जा रहा है। अब देखें, पहले नंबर पे पोल्यूशन कंट्रोल नहीं है। वो तमाम धुआं जो कि carbon monoxide, carbon dioxide, hot gases, other gases, उसको वो इनहेल कर रहा है।
फिर पैदल चलने के साथ साथ उसके ऊपर जो टेम्परेचर के असरात हैं वो उसका मुरतब हो रहे हैं। यानी वेदर, एक्सट्रीम वेदर कोई भी है, चाहे सख्त सर्दी है, मनफी दस सेंटीग्रेड टेम्परेचर है या 45 सेंटीग्रेड टेम्परेचर है, दोनों सूरत हाल में वो असरअंदाज हो रहा है। अब यहाँ पे ये जो ओवरलैपिंग सर्कल्स के अंदर जो है ना मॉडल जो है, इसके अंदर जो उन्होंने आइडेंटिफाई करने की कोशिश की है, उन्होंने कहा है कि ये ये तमाम चीज़ें आपस में इंटरलिंक होती हैं और क्रॉस करती हैं। हम यूँ समझ लें कि हम अगर फ़र्ज़ करें, हम कह देते हैं कि इन्वायरमेंटल फैक्टर को, अब देखें सोसाइटी एक है, इन्वायरमेंटल फैक्टर के अंदर सोसाइटी के अंदर सोसाइटी के कुछ लोगों ने, जिसको अगर हम कह दें एलीट क्लास या वेल टू do class, वो क्लास जो इकोनॉमिकली स्ट्रांग है उसके ऊपर उसके असरात कम हो गए, और वो क्लास जो इकोनॉमिकली वीक है उसके ऊपर उसका असरात मुरतब ज़्यादा हो गए। अब इसी तरीके से हम मुख्तलिफ मिसालें देते हैं, चाहे वो वाटर की मिसाल दे दें, चाहे वो आप ब्रेड एंड बटर की मिसाल दे दें, हमारे जो रिसोर्सेज हैं उनकी मिसाल दे दें, जहाँ पे भी दें। अब देखें अगर एक शख्स है, फ़र्ज़ करें, एक आम सी एग्जांपल मैं देना चाहूँगा, फ्रेश वाटर है, पचास रुपए की बोतल मिल रही है, एक एक बंदे के पास पैसे हैं तो वो पचास की पानी की बोतल ले लेगा। अब ऑन the वाइसा वर्सा देखें, अगर हम उसको दूसरे अंदाज में लेखें तो जो शख्स जिसके पास पचास रुपये नहीं है तो वो क्या होगा, वो पानी पीने पर मजबूर हो जाएगा जो पानी जो है प्रॉपर फ्रेश वाटर अवेलेबल नहीं है, क्लीन वाटर अवेलेबल नहीं है। तो इसका मतलब है कि regarding the climate change, increasing the recognition that the impact is being felt disappropriately by the poor people. अगर हम इसको दूसरे अल्फाजों में इसको बयान करने की कोशिश करें तो इसका मतलब है कि जितनी भी चेंजेस हैं या जो भी क्लाइमेट की चेंज है या जो क्लाइमेट के असरात मुरतब हो रहे हैं, उनके असरात अमीर लोगों की निस्बत गरीबों पर बहुत ज़्यादा मुरतब हो रहे हैं।
इसका मतलब है कि अगर हमारा फोकस गरीब लोग होंगे तो उससे उन तक पहुंचाना मकसूद होगा, तो हमें फिर प्लानिंग किसी और तरीके से करनी पड़ेगी। तो इससे सारी बात से अंदाज़ा आप ये लगाएं कि वही बातें वही हैं, क्लाइमेट की बात है या सोसाइटी की बात है, लेकिन इसमें ओवरलैपिंग के अंदर उन्होंने क्रॉस चेक करने की कोशिश की है कि इसके असरात किस पर ज़्यादा मुरतब हो रहे हैं और किस पर कम मुरतब हो रहे हैं। और इससे हमने आपको एग्जाम्पल से समझा दिया कि अमीर आदमी पर इसके असरात ज़्यादा मुरतब हो रहे हैं और गरीब पर कम मुरतब हो रहे हैं।